किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों करंट अफेयर। 29 अप्रैल 2022 का करंट अफेयर है दोस्तों, तो आप वीडियो को ज़रा से भी पॉज मत कीजिएगा क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अगर आप CG Vyapam, CGPSC, data entry operator, patwari, hotel अधीक्षक, एसएससी किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का करंट अफेयर क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में माटी पूजन किस दिवस मनाया जाएगा? अक्षय तृतीया, आदिवासी महोत्सव, होली या फिर गोवर्धन पूजा। करेक्ट आंसर इसमें आता है दोस्तों अक्षय तृतीया। छत्तीसगढ़ में अब अक्षय तृतीया को माटी पूजन दिवस के रूप में मनाया जाएगा। 3 मई को अक्षय तृतीया है। अक्षय तृतीया को छत्तीसगढ़ में अक्ति के नाम से भी जाना जाता है। अक्षय तृतीया पर अब माटी पूजन दिवस मनाया जाएगा। इस मौके पर राजधानी रायपुर में राज्य स्तरीय कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। सेकंड क्वेश्चन हमारा है, सेना पर खर्च के मामले में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश कौन सा बन गया है? भारत, चीन, पाकिस्तान, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, भारत। वर्तमान में चीन के बाद भारत के पास सबसे बड़ी सेना है। Stockholm International Peace Research Institute के मुताबिक भारत में साल 2021 में सेना पर छिहत्तर दशमलव छः अरब डॉलर खर्च किए गए हैं। यह दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा सैन्य खर्चा का आंकड़ा बताया जा रहा है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा वनवासी तेंदूपत्ता संग्रह संग्राहकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से कौन सी योजना संचालित है? शहीद महेंद्र कर्मा तेंदूपत्ता सामाजिक सुरक्षा योजना, कृषि एवं किसान कल्याण योजना, गोधन न्याय योजना या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर देखते हैं दोस्तों, शहीद महेंद्र कर्मा तेंदूपत्ता सामाजिक सुरक्षा योजना। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में राजस्व सरकार द्वारा वनवासी तेंदूपत्ता संग्रहालयों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण कार्यक्रम बताया जा रहा है। तेंदूपत्ता संग्रहालय सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत 5 अगस्त 2020 को हुई थी। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू की जाने वाली एक नई योजना है जिसके तहत सरकार तेंदूपत्ता संग्रहालय को 4 लाख तक की सहायता प्रदान सहायता राशि प्रदान करेगी। अगर तेंदूपत्ता संग्रहालय परिवार में से मुखिया की किसी कारणवश मौत हो जाती है तो छत्तीसगढ़ सरकार इस योजना के तहत नामांकित व्यक्ति को दो लाख की सहायता प्रदान करेगी। छत्तीसगढ़ तेंदूपत्ता संग्रहालय सामाजिक सुरक्षा योजना का संचालन राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ कर रही है। अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मलेरिया मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान के तहत निम्न में से किसकी जांच और उपचार के लिए भी अभियान की कार्य योजना के निर्देश दिए हैं? सिकल सेल, छोटी माता, हैजा या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, sickle cell. Point of view के हिसाब से समझते हैं। मुख्यमंत्री ने मलेरिया मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान की तहत सिकल सेल की जांच और उपचार के लिए भी अभियान की खर्च योजना बनाने को कहा है। साथ ही आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत पिछले चार वर्षों में प्रदेश के शासकीय अस्पतालों को कुल चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए से अधिक के इलाज के दावों का भुगतान किया गया है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा किसानी भागीदारी प्राथमिक हमारी अभियान शुरू किया गया है? स्वास्थ्य मंत्रालय, किसी एक कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, पुलिस विभाग या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर देखते हैं दोस्तों, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर 26 अप्रैल 2022 को किसान भागीदारी प्राथमिकता हमारी अभियान के तहत कृषि एवं किसान कल्याण से जुड़े अनेक कार्यों का उद्घाटन करेंगे। 25 से 30 अप्रैल तक इस विशेष अभियान का आयोजन किया जाएगा। अगला प्रश्न, हाल ही में आदित्य बिगड़ा बिरला बिरला कैपिटल के अगले मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विशाला मुले, अजय त्यागी, अजय श्रीनिवासन, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों विशाखा मुले। आईसीआईसीआई बैंक में कार्यरत रही विशाला मुले को आदित्य बिरला कैपिटल का मुख्य अधिकारी सीईओ नियुक्त किया गया है। आदित्य बिरला कैपिटल द्वारा एक्सचेंज को दी गई सूचना के अनुसार आईसीआईसीआई बैंक के थोक बैंकिंग पोर्टफोलियो की प्रभारी रही मुले एक जून से पदभार ग्रहण करेगी। वह आदित्य बिरला प्रबंधन निगम के बोर्ड में शामिल होने वाली पहली महिला बन चुकी है। अगला प्रश्न, राज्य शासन द्वारा शीघ्र लेखन मुद्रालेखन परीक्षण परिषद छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाएगा? विशाल कौशल परीक्षण मुद्रा लेखन गणित कौशल परीक्षा परिषद छत्तीसगढ़, शीघ्र लेखन एवं मुद्रा लेखन कंप्यूटर कौशल परीक्षा परिषद छत्तीसगढ़ या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर देखते हैं दोस्तों, शीघ्र लेखन एवं मुद्रा लेखन कंप्यूटर कौशल परीक्षा परिषद छत्तीसगढ़। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, राज्य शासन द्वारा शीघ्र लेखन मुद्रालेखन परीक्षण परिषद छत्तीसगढ़ को अब शीघ्र लेखन एवं मुद्रा लेखन कंप्यूटर कौशल परीक्षा परिषद छत्तीसगढ़ के नाम से जाना जाएगा। इस आशय का आदेश मंत्रालय महानदी भवन नवा रायपुर स्थित स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया गया है। अगला प्रश्न, राज्य में कितने नए एकलव्य आवासीय विद्यालय खुलेंगे? 40, 45, 50 या फिर 60? राइट आंसर है दोस्तों 50। राज्य में 50 नए एकलव्य आवासीय विद्यालय खुलेंगे। प्रत्येक स्कूल में छठवीं से बारहवीं तक के 420 बच्चों को प्रवेश मिल सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खैरागढ़ विधानसभा क्षेत्र की नवनिर्वाचित विधानसभा विधायक श्रीमती यशोदा वर्मा को छत्तीसगढ़ भाषा में पद एवं गोपनीयता की शपथ किसके दिलाई? डॉक्टर चरणदास महंत, श्री अमरजीत भगत, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, डॉक्टर चरणदास महंत। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने विधानसभा के नवीन समिति कक्ष में खैरागढ़ विधानसभा क्षेत्र के नवनिर्वाचन विधायक श्रीमती यशोदा वर्मा को छत्तीसगढ़ भाषा में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। यहां 28 अप्रैल 2022 को शपथ दिलाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ में 7 मई 2022 से किसके लिए इंडिगो जगदलपुर से दिल्ली तक विशेष विमान चलाएगी? डॉक्टर, छात्रों के लिए, पैरामिलिट्री फोर्स के लिए या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, पैरामिलिट्री फोर्स के लिए। छत्तीसगढ़ में फोर्थ के लिए जगदलपुर से दिल्ली तक इंडिगो विशेष विमान चलेगी। पैरामिलिट्री के लिए 7 मई से विमान सेवा शुरू हो जाएगी। 72 मीटर विमान का संचालन हफ्ते में 3 बार उड़ान भरेगी। तीन उड़ान भरेगी विमान। बस्तर में तैनात पैरामिलिट्री फोर्स के लिए इंडिगो एयरलाइंस के विशेष विमान चलने की घोषणा कर दी गई है। इंडिगो एयरलाइंस कंपनी के अधिकारी अभी जगदलपुर में ही तैनात है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में डीएलएफ कॉलेज परिषद में किसने शिक्षाविद एवं समाजसेवी स्व-, स्वर्गीय श्री बसंत शर्मा की प्रतिमा का अनावरण किया? मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके, श्री अमरजीत भगत या फिर T S Singh Deo. Right answer हमारा है दोस्तों मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने अनावरण किया। स्वर्गीय श्री शर्मा ने लगभग 25 वर्ष पूर्ण निजी क्षेत्र में डीएलएस कॉलेज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने टेस्ट कोऑपरेटिव बैंक कैटेगरी में ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए किसे प्रथम पुरस्कार दिया है? करेक्ट आंसर इसमें हमारा आता है दोस्तों Tamil Nadu state apex cooperate bank Chennai को दिया गया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने स्टेट कोऑपरेटर बैंक कैटेगरी में ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए Tamil Nadu state operation cooperate bank Chennai का प्रथम, आंध्र प्रदेश स्टेट का कोऑपरेट विजयवाड़ा को द्वितीय और Telangana state operation cooperate bank को हैदराबाद को तृतीय पुरस्कार प्रदान किया गया है। मुख्यमंत्री ने सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले संस्थाओं को पुरस्कृत किया गया है। मुख्यमंत्री ने राजधानी रायपुर स्थित पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में आयोजित राष्ट्रीय सहकारी, सहकारी सम्मेलन और राष्ट्रीय पुरस्कार वितरण समारोह में सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले सहकारी संस्थाओं को पुरस्कृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ से किन्हें सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए विशेष पुरस्कार प्रदान किया गया है? मोहिनी कश्यप, श्री बैजनाथ चंद्राकर, राहुल सोनी, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर देखते हैं दोस्तों Shri Baijnath Chandrakar. Point of view के हिसाब से समझते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक के अध्यक्ष श्री बैजनाथ चंद्राकर को सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए विशेष पुरस्कार प्रदान किया गया है। मुख्यमंत्री ने सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाली संस्थाओं को पुरस्कृत किया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने राजधानी रायपुर स्थित पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में आयोजित सहकारी सम्मेलन और राष्ट्रीय पुरस्कार वितरण समारोह में सहकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले सहकारिता संस्थाओं को पुरस्कृत किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, छत्तीसगढ़ से किसने राज्य, राज्य स्तरीय योगासन प्रतियोगिता सह योग सम्मेलन का शुभारंभ किया? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, राज्यपाल उइके, श्री टी एस सिंहदेव या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हम लोग देखेंगे दोस्तों मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। श्री बघेल राजधानी रायपुर के शहीद स्मारक में छत्तीसगढ़ योग आयोग के पंच स्थापना दिवस पर तीन दिवसीय राज्य स्तरीय योगासन प्रतियोगिता सह सम्मेलन के शुभारंभ सत्र को संबोधित करेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य योग आयोग के अध्यक्ष है श्री ज्ञानेश शर्मा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने नवा रायपुर स्थित छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के नवनिर्मित कार्यालय भवन का लोकार्पण किया? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके, रविंद्र चौबे या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने नवा रायपुर स्थित छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के नवनिर्मित कार्य भवन का लोकार्पण करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के किसने खेमचंद यादव विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय की पत्रिका सुखद यात्रा का विमोचन किया? राज्यपाल अनुसुईया उइके, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, श्री अशोक जुनेजा या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों राज्यपाल अनुसुईया उइके। राज्यपाल उनके के राजभवन में खेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग की स्थापना दिवस के अवसर पर प्रकाशित पत्रिका सुखद यात्रा का विमोचन करेंगे। अगला प्रश्न, किस योजना के तहत ड्राइवर टूटेजा सर्किट के लिए चिन्हांकित जशपुर को एथनिक पर्यटन ग्राम के रूप में विकसित किया गया है? स्वदेश योजना, बाल विकास योजना, नरवा घुरवा बारी योजना या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों स्वदेश योजना। स्वदेश योजना के तहत ट्राइबल टूरिज्म सर्किट के लिए चिन्हांकित जशपुर को एनिखिल पर्यटन ग्राम के रूप में विकसित किया गया है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, थिंक बी आ बी का अनोखा business event constable of entrepreneurship 26 से 28 अप्रैल तक कहां आयोजित किया जा रहा है? रायपुर में, बादल संस्थान परिषद में, बस्तर में, दुर्ग में, बिलासपुर में। करेक्ट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों बादल संस्थान परिषद में, जो कि कहाँ स्थित है? बस्तर में। अगला प्रश्न, देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत के तौर पर किसका नाम भारत के आधुनिक इतिहास में दर्ज हो गया है? पल्ली गांव में, रायपुर में, महाराष्ट्र में, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हमारा है दोस्तों पल्ली गांव में। आधुनिक भारत में देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत पल्ली बन गई है। जस्म जम्मू कश्मीर में सीमावर्ती सांबा जिले में स्थित पल्ली गांव की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत के तौर पर भारत के आधुनिक स्थान में इतिहास में दर्ज हो गया है। पीएम नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया और कहा, पल्ली देश ने देश को कार्बन न्यूट्रल राष्ट्र का लक्ष्य हासिल करने का रास्ता भी दिखाया गया है।
यह परियोजना रिकॉर्ड वक्त में दो दशमलव पचहत्तर करोड़ रुपये की लागत से पूर्ण की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? पीएम नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राष्ट्रपति या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, पीएम नरेंद्र मोदी। पीएम मोदी को पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार मिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्य मुंबई में 80 वर्ष वर्षीय मास्टर दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार समारोह में राष्ट्र और समाज के लिए उनकी निस्वार्थ सेवा के लिए पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार प्राप्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीरंदाजी विश्व कप में भारत ने कौन सा मेडल जीत लिया है? गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, गोल्ड। भारत ने इस प्रतियोगिता में अपना दूसरा गोल्ड मेडल जीत लिया है। राय और सिद्धि ने पहली बार मिश्रित टीम स्वर्ण पदक जीता है। तरुणदीप राय और रिद्धि चार की मिश्रित टीम ने बिछड़ने के बाद वापसी करते हुए शूट ऑफ के ट्रेड ब्रिटेन को हरा दिया था। अगला प्रश्न, छत प्रदेश में संचालित नैनिहाल छात्रवृत्ति योजना के तहत पंजीकृत निर्माण कार्यों में लगे श्रमिकों ने कितने बच्चों को कक्ष एक से लेकर स्नातकोत्तर तक की वार्षिक छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है? प्रथम दो बच्चों को, प्रथम एक बच्चों को, तीन बच्चों को, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों, प्रथम दो बच्चों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में कहां 25 करोड़ की लागत से शहीद वीर गुंडाधूर संग्रहालय बनने की घोषणा की है? जगदलपुर, कोरबा, धमतरी, बिलासपुर। करेक्ट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों जगदलपुर। 25 करोड़ से शहीद गुंडाधूर संग्रहालय बनेगा। केंद्रीय जनजाति मंत्री रेणुका सिंह ने इसकी घोषणा की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में आरओबी के लिए कुल कितने रुपए देने की घोषणा हुई है? 500 करोड़, 600 करोड़, 700 करोड़, 800 करोड़। राइट आंसर इसमें हम लोग देख लेते हैं दोस्तों 700 करोड़। आरओबी रोड ओवरब्रिज है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आग्रह पर केंद्रीय मंत्री श्री गडकरी द्वारा छत्तीसगढ़ को आरओबी के लिए 700 करोड़ रुपए देने की घोषणा हुई है। अच्छी सड़कें किसी भी देश और राज्य की समृद्धि और संपन्नता का आधार होती है। छत्तीसगढ़ में आरओबी के लिए 2022-23 में कुल 700 करोड़ रुपए मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसानों को फसल उत्पादकता एवं फसल विविधीकरण को अपनाने के लिए उन्हें मदद पहुंचाने के मामले में कौन सा राज्य देश में अव्वल है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों हमारा छत्तीसगढ़। किसान को मदद पहुंचाने के मामले में छत्तीसगढ़ देश का आगामी राज्य है। छत्तीसगढ़ के किसानों को धान और गन्ना का सर्वाधिक मूल्य मिल रहा है।
छत्तीसगढ़ के भूमिहीन कृषि मजदूरों को प्रतिवर्ष सात हजार की आर्थिक मदद दी जा रही है, क्योंकि पीएम सम्मान निधि के तहत मिलने वाली राशि से ज़्यादा है। कृषि एवं जल संसाधन मंत्री में रविंद्र चौबे ने 20 अप्रैल को तमिलनाडु से आए कृषक प्रति प्रतिनिधिमंडल से छत्तीसगढ़ में खेती किसानी की स्थिति और किसानी के हित संचालित योजनाओं के बारे में विस्तार से चर्चा किए गए हैं। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार ने आईएमएफ के हवाले दुनिया से दुनिया में तेजी से बढ़ रही प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के नाम जारी किए हैं, जिसमें वित्त वर्ष 2022 में भारत कितने प्रतिशत डीजीए वृत्त के दर के साथ शीर्ष पर है? छः प्रतिशत, सात प्रतिशत, आठ दशमलव दो प्रतिशत, दस दशमलव ग्यारह प्रतिशत। राइट आंसर है दोस्तों आठ दशमलव दो प्रतिशत। वित्त वर्ष 2022 में भारत आठ दशमलव दो डीजीपी वृद्धि दर के साथ शीर्ष पर है। इसे चीन की डीजीपी वृद्धि दर का अनुमान चार दशमलव चार बताया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किन्हें इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास संन्यास ले लिया है? कीरोन पोलार्ड, अमर हकीम खान, यश दयाल या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, कीरोन पोलार्ड ने। अगला हमारा प्रश्न है, प्रदेश में डॉक्टर मीता मुखर्जी की खिताब इंटर इंटेलेक्चुअल सेलिब्रिटी का विमोचन किसने किया? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके, श्री अमर सिंह जीत या फिर टी एस सिंह देव। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। I hope दोस्तों करंट अफेयर आप लोगों को पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और डेली करंट अफेयर देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं करंट अफेयर वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उस नोटिफिकेशन को क्लिक करते रहें और हर एग्ज़ाम क्लियर करते रहें। मैं मिलता हूं अगला करंट अफेयर में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.